असलामकुम दोस्तों वेलकम डूमाई चैनल टेक्निकल सरीद मैसेश एक आज 26 नॉमबर 2022 आज की इस वीडियो में हम जानेंगे सौधी रियाल एक्सचेंज रेट इंडिया पाकिस्तान बांगलादेश और नेपाल के बारे में कि आज सौधी अरफ की कौन सी बैंक से क्या रे करने के साथ साथ अपने दोस्तों में भी सेयर कर दें और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में दिएगे नोटिफिकेशन बेल को आल पर प्रेस कर दें जिससे आने वाली डेली सब्दी रियाल रेट की ताज़ा अपडेट का नोटिफिकेशन मिलता रहे आपको सबसे पहले तो चलिए दोस्तों बिना वक्त जाया कि वीडियो को कर लेते हैं शुरू आज सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इमजाज बैंक की इमजाज बैंक के जरिये पैसे बेजने पर इंडिया के लिए आज आप को रेट में लेगा 21 रुपे 43 पैसे का पाकिस्तान के लिए आप को रेट में लेगा 28 रुपे 86 पैसे का जबकि बांगलादेश के लिए आज आप को रेट में लेगा 28 टक का 20 पैसे और नेपाल के लिए आज आप को रेट में लेगा 34 रुपे 48 पैसे दूसरे नंबर पर अब हम बात कर लेते हैं Western Union Bank की Western Union Bank इंडिया के लिए दे रहे हैं 21 रुपे 37 पैसे पाकिस्तान के लिए दे रहे हैं 69 रुपे 10 पैसे वही पर बंगलादेश के लिए 28 टक का 18 पैसे और नेपाल के लिए 34 रुपे 52 पैसे और दोस्तों अब हमारे पास मौझूद है पौरी बैंक पौरी बैंक के जिए पैसे बेजने पर इंडिया के लिए 21 रुपे 47 पैसे का पाकिस्तान पैसे बेजने पर आज आप कुरेट में लिए 58 रुपे 92 पैसे इससे तरह से बंगलादेश के लिए 28 टक का 17 पैसे और नेपाल के लिए आज आप कgor दूम लिए 34 रुपे谁 पैसे अगर हम बात कर लें हैं एश्टीसीशीब एप्लिकेयसिन की एश्टीसीब एप्लिकेशन इंडिया के लिए एकईटीस रुपए 28 पैसे पाकिस्तान के लिए अथाऊड रुपए 82 पैसे जब कि बंगला-देश के लिए 28 तक जीरो साथ पैसा और नेपाल के लिए अगर सब्सक्राइब की लगा 27 रुपे पैसे पाकिस्तान के लिए आप कुरेट में लगा 27 रुपे पैसे पैसे और नेक्सार जाब के लिए आप कुरेट में लगा जीरो चार पैसे का, इसी तरह से बंगलादेश के लिए आज आपको रेट में लगा 28 टक का 20 पैसे, और नेपाल के लिए आज आपको रेट में लगा 34 रुपे 55 पैसे,